हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Sandeep Beginner में। आशा करता हूँ जो भी मेरे भाई बहन सभी अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। देखिए आज जो हम बात करने वाले हैं, <clears throat> आज हम बात करेंगे यूपी पुलिस की जो न्यू वैकेंसी आएगी उसके लिए। जो भी भाई बहन नए तैयारी कर रहे हैं उनको ये डाउट रहता है, मतलब कमेंट्स में पूछते हैं कि मैथ का क्या चक्कर है, इसमें सैंतीस प्रश्न आएंगे, उन्नीस आएंगे, बीस आएंगे, और पूरा सिलेबस के ऊपर थोड़ा सा बता दूंगा कि कितने प्रश्न किस में आते हैं। और सबसे जो मुख्य बात है इस वीडियो की वो ये है कि किस सब्जेक्ट पर हम सबसे ज़्यादा ध्यान दें, यानी कि कुछ सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा ध्यान दें या सब पर दें, तो किस किस तरीके से कैसे इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। और एक और बात चल रही है, मतलब कई दिनों से देख रहा हूँ, पता ना कहीं से देख लिया किसी ने या क्या चक्कर है कि पैटर्न चेंज होगा क्या, तो इसके ऊपर बात करेंगे। इसलिए वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है, जिससे आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन किसी भी तरीके से यहाँ से छूटे नहीं। और हमारा अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लें, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम जो बात कर रहे हैं यहाँ यूपी पुलिस की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें हम बात करें सब्जेक्ट की, ठीक है, हम सब्जेक्ट की बात करें, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ जो हम बात करें यूपी पुलिस कांस्टेबल की बात कर रहे हैं, ठीक है, यूपी पुलिस कांस्टेबल की, ठीक है, क्योंकि उसी के इंतजार में सबसे ज़्यादा है, क्योंकि उसी में वैकेंसी भी सबसे ज़्यादा आने वाली है, ठीक है। तो देखिए इसमें चार सब्जेक्ट आते हैं, मैथ, रीजनिंग, जीके, हिंदी। उम्मीद करता हूँ शायद आपको ये सारी चीज़ें पता होंगी। मैथ में जो प्रश्न है आपके वो बीस बनेंगे, मैं अभी आपको बताऊंगा बीस क्यों। रीजनिंग में पचपन और जीके में अड़तीस और हिंदी में आपके सैंतीस, ठीक है। अब मैथ में उन्नीस बीस क्यों है, देखिए मैं आपको बताऊं, इसमें वैसे अगर देखी जाए तो इसमें जो पोर्शन रहता है वो सैंतीस अड़तीस का ही रहता है, ठीक है, जैसे इस तरीके से है। लेकिन इसमें जो प्रश्न बनते हैं मैथ के, इसमें जो मैथ जैसे प्रश्न, यानी कि एक मैथ का एक पैटर्न भी तो होता है यार, एक लेवल भी तो होता है, ठीक है। तो इसमें जो एक मैथ के लेवल के जो प्रश्न आते हैं वो लगभग उन्नीस से बीस ही बनते हैं, ठीक है। अब बाकी के बचे जो प्रश्न हैं वो रीजनिंग में ऐड कर दिए जाते हैं, ठीक है। क्यों ऐड कर दिए जाते हैं? क्योंकि वो रीजनिंग की तरह ही होते हैं, यानी उनका जो बेस होता है बिल्कुल रीजनिंग की तरह ही होता है। और ये ऐसा नहीं कि भर्ती बोर्ड अलग से बता के दे कि ये रीजनिंग में ये, ये हम और आप ही ये लगा लेते हैं और ये शुरू से होता आ रहा है कि जो बाकी के बीस के अलावा जो बचे प्रश्न है वो रीजनिंग की तरह होते हैं सेम। बाकी ये जी के अड़तीस, हिंदी से इनमें एक दो प्रश्न ऊपर नीचे हो जाता है, ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रश्न है। अब बात आती है कि किस सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा ध्यान दें। देखिए सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं, जो सबसे पहला जो फॉर्मूला आप सभी के लिए, जो भी तैयारी करने वाले हो कोई भी हो, कि हमारे लिए सभी सब्जेक्ट महत्वपूर्ण होती हैं, ठीक है। हमारे लिए सभी सब्जेक्ट महत्वपूर्ण होती है। अगर हमने कोई सी भी सब्जेक्ट छोड़ी तो इसका मतलब है हम सब्जेक्ट को नहीं छोड़ रहे हैं, हम अपने सिलेक्शन को छोड़ रहे हैं। इसलिए पहली बात तो ये दिमाग में बैठा लेना कि आपको सभी सब्जेक्ट से उतना ही लगाव करना है जो आपकी कोई भी जो पसंदीदा सब्जेक्ट हो उसके बराबर ही, क्योंकि ये हमारी मजबूरी है, क्योंकि हमारी पसंद से पेपर नहीं आएगा, पेपर आएगा अपनी उस हिसाब से जो उसका पैटर्न है, ठीक है।
दूसरी बात जो सबसे ज़रूरी ये है कि फिर भी मैं आपको बताऊंगा सबसे ज़्यादा किस पे ध्यान देना है, तो सबसे ज़्यादा इसमें दो सब्जेक्ट जो ऐसी हैं जो आपके स्कोर को बहुत ज़्यादा आगे ले जाएंगी और वो लगभग सभी जितने भी तैयारी कर रहे हो, जितने भी पेपर में बैठेंगे, वो लगभग सभी उन सब्जेक्ट में अच्छा स्कोर करेंगे। अगर जो सब यानी कि आप ये मानकर चलिए जिन प्रश्नों को सबसे ज़्यादा यानी कि जो सभी हल कर रहे हैं वो हमको भी हल करने चाहिए, अगर वो हमने कर, नहीं करे हल तो आप ये मान करके चलिए आप सबसे पीछे रह रहे हैं। वो सब्जेक्ट है आपकी एक तो हिंदी और एक आपकी रीजनिंग। इनमें आप देखिए पचपन और एक ये सैंतीस, ठीक है। तो आप ये यहाँ देखेंगे कि ये आपके नब्बे प्लस प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है, ये नब्बे प्लस प्रश्न बन रहे हैं दो सब्जेक्ट से ही, जबकि आपको पता है इसमें पचपन प्रश्न रीजनिंग कोई इतनी ज़्यादा टफ नहीं होती है और हिंदी, ठीक है, हिंदी और रीजनिंग इस पर विशेष ध्यान देना। विशेष ध्यान देने का मतलब क्या है, मतलब सिर्फ इतना है कि ये जो प्रश्न है ये आपके इसमें से एक दो प्रश्न गलत हो गया, इसमें से एक दो प्रश्न गलत हो गया, बस इतना ही कम हो जाए, लेकिन जितने प्रश्न हैं इतने तो आप उससे लगभग इसी के आसपास ही आपके रहने चाहिए जो आप वहाँ क्वेश्चन टिक करेंगे, क्योंकि ये जो प्रश्न है ये बहुत ही मतलब एक तरीके से आप मान सकते हैं इनमें सबसे ज़्यादा अच्छा स्कोर होगा, ये, ये सरल भी माने जाते हैं। मैथ में मैं उम्मीद करता हूँ कुछ भाई बहन ऐसे होते हैं जिनको दिक्कत होती है मैथ में, तो इसमें से अगर वो कुछ भी कम कर देंगे तो चलेगा, ठीक है। जीएस में आपको भी पता है कि जीएस एक समुद्र की तरह इसका सिलेबस है, कोई इसकी लिमिट नहीं है, तो इसमें लगभग आप बीस प्लस भी कर देते हो ना तो बात बन जाएगी, लेकिन इनमें अगर आपने ऐसा कर दिया तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि इनको सभी अच्छा स्कोर करते हैं इसमें, ठीक है। तो ये सारी बात है, कुल मिलाकर के सभी सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ना है, लेकिन ध्यान देना है हिंदी और रीजनिंग पर। अब बात आती है कि क्या पैटर्न चेंज होगा, ठीक है। ये चीज़ें पता ना कैसे आप, कई लोगों के मेरे पास कमेंट आए, तो देखिए मैं आपको बता दूं ये सब बेकार की और फालतू बात है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है किसी भी तरीके से। हाँ, मैथ में एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना, हालांकि अब तक पेपर में ऐसे हुआ नहीं है और उम्मीद आगे होगा भी नहीं, लेकिन मैथ में जितने भी टॉपिक दिए गए हैं, मैथ में जितने भी टॉपिक दिए गए हैं सिलेबस में, उन सभी को उन सभी को अच्छे से कर लो, ठीक है, उन सभी को अच्छे से तैयारी कर लो। ये नहीं कि सिर्फ बीस प्रश्न आएंगे उन्नीस बीस तो हम उसी हिसाब से पढ़ेंगे, इसमें तो ज़्यादा प्रश्न नहीं आएंगे। बाई चांस ऐसा हो गया, क्योंकि वहाँ कहीं ऐसा तो है नहीं कि आपका अधिकार होगा आप ये कोर्ट में चले आए कहने को कि इन्होंने सिलेबस में उन्नीस बीस प्रश्न दे रखे हैं और इन्होंने अब ज़्यादा दे दिए, ऐसा कुछ नहीं, वो सैंतीस अड़तीस भी दे सकते हैं। बाई चांस ऐसा हुआ कि सैंतीस अड़तीस प्रश्न आ गए मैथ में, तो आप क्या करोगे, ठीक है। वैसे मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि ऐसे बिल्कुल भी होगा नहीं, मैथ के जो प्रश्न है लेवल के मैथ के वो लगभग इतने ही आएंगे बीस, ठीक है, बीस के आसपास ही आपके प्रश्न आएंगे। लेकिन बस मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपकी पढ़ाई तो बेकार जाएगी नहीं, आप सभी सब्जेक्ट को अच्छे से कर रहे हैं, उससे आपको एक फ़ायदा होगा जब आप सभी टॉपिक अच्छे से करेंगे मैथ के, कि पता ना कौन से टॉपिक से कौन सा प्रश्न आ जाए, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आप सभी के लिए, इसलिए आप अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें, ठीक है। नोटिफिकेशन की आप इतनी ज़्यादा सोचें नहीं, नोटिफिकेशन की मैं आपको बता दूं देखिए नोटिफिकेशन आप सभी को पता है कि नोटिफिकेशन तो आना ही आना है। अब ये पता चलेगी कब आ रहे हैं। पहले तो बोल रहे थे कि नवंबर तक आ जाएगा, लेकिन अब नवंबर भी लगभग आधा निकल गया। अब देखते हैं कब आएगा, लेकिन आपको ये तो पता है कि नोटिफिकेशन आना ही आना है। बाकी सारी प्रक्रिया जो भी हैं, जैसे कि आपकी कंपनी की हुई, ठीक है, कंपनी हुई एग्जाम के लिए हुई, या आपका जो भी फिजिकल के लिए किसी भी तरीके से, या आपकी जो वेबसाइट है मॉडर्न तरीके से करवाने के लिए, तो ये सारी चीज़ें भर्ती बोर्ड अपने स्तर से कर रहा है, अपने भर्ती बोर्ड अपना काम कर रहा है, आप भी अपना काम करिए। आपका काम क्या है? आपका काम है अपनी पढ़ाई करना, अपनी सभी सब्जेक्ट को तैयार करना, अपने सिलेबस को अच्छे तरीके से कंप्लीट करिए। तो ये सारी जानकारी थी आप सभी के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक बार लाइक तो कर ही सकते हैं, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है, उसको भी ज्वाइन कर लेना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अभी आपको कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।